नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अर्पित और एक बार फिर से आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव में अब बस चंद दिन ही बचे हैं और सभी राजनीतिक दल अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं। ये बात तो बिल्कुल शीशे की तरह साफ है कि दिल्ली की गद्दी पर उसी का कब्जा होगा जो उत्तर प्रदेश में अच्छा प्रदर्शन करेगा, क्योंकि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से जाता है। इसके पीछे वजह यह है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक 80 लोकसभा सीटें हैं और यही वजह है कि सभी पार्टियाँ, खासतौर से समाजवादी पार्टी, इंडिया गठबंधन और भारतीय जनता पार्टी, उत्तर प्रदेश में अपना सारा जोर लगाए हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव के प्रचार के लिए 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की है, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इसमें से कितने जो प्रचारक हैं वो सफल होंगे भारतीय जनता पार्टी को अपना पुराना प्रदर्शन दोहराने में मदद करने में। तो आइए देखते हैं। पहला जो नाम है भारतीय जनता पार्टी के स्टार प्रचारकों का, उसमें पहले हैं नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भारतीय जनता पार्टी सबसे ज़्यादा विश्वास करती है और पिछले दो चुनाव में इन्होंने ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है। क्या इस बार फिर से भाजपा को विजय रथ तक पहुँचा सकेंगे, जीत तक पहुँचा सकेंगे? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। नरेंद्र मोदी के बाद अगला नाम है गृह मंत्री अमित शाह का। अमित शाह भी सबसे विश्वसनीय सहयोगी हैं प्रधानमंत्री मोदी के, और वो कितने सफल होंगे यहाँ पर ये आप लोगों को मुझे बताना है। अगला नाम है भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा। जेपी नड्डा जनता में उतने चर्चित नहीं हैं, उनकी उतनी जो है पैठ नहीं है, लेकिन भाजपा में इनका एक बड़ा पद है। पार्टी के अध्यक्ष का पद एक बड़ा पद होता है। इसके बाद नाम आता है राजनाथ सिंह का, जो कि उत्तर प्रदेश से ही आते हैं। राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री हैं भारत के और एक मजबूत नेता हैं। वहीं नितिन गडकरी, जो कि अगला नाम है, ऐसा कहा जा रहा था कि नितिन गडकरी का टिकट भी कट सकता है। प्रधानमंत्री मोदी से इनके खराब संबंध के लिए अक्सर ये चर्चा में रहते हैं। ऐसा कहा जाता है कि प्रधानमंत्री मोदी इन्हें पसंद नहीं करते हैं, लेकिन नितिन गडकरी अपने अच्छे काम की वजह से न केवल भारतीय जनता पार्टी बल्कि विपक्ष का भी समर्थन पाते रहे हैं। तो नितिन गडकरी भी उत्तर प्रदेश में प्रचार करने आएंगे। इसके अलावा अगला जो नाम है वो है पड़ोस के राज्य मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव का। भारतीय जनता पार्टी ने मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाया है शिवराज सिंह चौहान को हटाकर इस बार मध्य प्रदेश में। इसके पीछे भाजपा की रणनीति है कि जो यादव वोट बैंक है उत्तर प्रदेश में और बिहार में, वहाँ पर भी इसे अपने पक्ष में करना। तो अब मोहन यादव का काम है भारतीय जनता पार्टी के लिए यादव वोट बैंक में सेन लगाना। इसमें ये कितने सफल होंगे ये आप कमेंट सेक्शन में बताएँ, क्योंकि अगर इन्हें सफलता मिलती है तो अखिलेश यादव और इंडिया गठबंधन के लिए बड़ी समस्या खड़ी कर सकते हैं। अगला नाम है राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा का। इसके बाद हैं उत्तराखंड, यानी देखिए आप उत्तर प्रदेश के जितने भी पड़ोसी राज्य हैं तो उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी भी उत्तर प्रदेश में चुनाव प्रचार करने आ रहे हैं। इसके बाद एक बहुत बड़ा चेहरा है उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का। ऐसा कहा जाता है कि योगी आदित्यनाथ के बहुत अच्छे संबंध नहीं हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, और अगर भाजपा पूर्ण बहुमत की सरकार पा जाती है तो यहाँ पर योगी आदित्यनाथ को भी मुख्यमंत्री पद से हटाया जा सकता है, उनकी जगह डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। इस बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ, लेकिन स्टार प्रचारकों में निश्चित रूप से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शामिल हैं। अगला नाम है केशव प्रसाद मौर्य का, जो कि डिप्टी सीएम हैं उत्तर प्रदेश के। इसके बाद हैं ब्रिजेश पाठक। ब्रिजेश पाठक एक मजबूत नेता हैं। और अगला नाम है स्मृति ईरानी का। जब से स्मृति ईरानी ने अमेठी लोकसभा चुनाव में पिछली बार राहुल गांधी को हराया है, तब से भारतीय जनता पार्टी में उनका कद बहुत बढ़ गया है। तो स्मृति ईरानी भी स्टार प्रचारकों के लिस्ट में शामिल है। अगला नाम है पीयूष गोयल। इसके अलावा एसपी सिंह बघेल, संजीव कुमार बालियान जो कि एक वरिष्ठ सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के, और बेबी रानी मौर्य। बेबी रानी मौर्य भी भारतीय जनता पार्टी का प्रचार करेंगी। अगला नाम है हेमा मालिनी, ड्रीम गर्ल, जिनसे आप सभी परिचित हैं। तो ये भी जो है स्टार प्रचारक है, मथुरा से सांसद रही हैं भारतीय जनता पार्टी की कई बार। अगला नाम है मुख्तार अब्बास नकवी। भारतीय जनता पार्टी में कुछ ही ऐसे चेहरे हैं जो अल्पसंख्यक समुदाय में से आते हैं और मुख्तार अब्बास नकवी उनमें से एक हैं। तो ये भी भाजपा के स्टार प्रचारक हैं उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव के लिए। अगला नाम है भूपेंद्र सिंह चौधरी। फिर आते हैं स्वतंत्र देव सिंह। अगला नाम है धर्मपाल। इसके बाद बी एल वर्मा, लक्ष्मीकांत वाजपेयी, जयवीर सिंह, नरेंद्र कश्यप, असीम अरुण। तो देखिए शुरू के जो कुछ नाम है वो तो काफ़ी बड़े हैं, चर्चित हैं, लेकिन बाद के लोग उतने फेमस नहीं हैं। धर्मपाल सिंह, कपिल देव अग्रवाल, सुरेंद्र सिंह नागर, चौधरी लक्ष्मी नारायण, सुनील शर्मा, सोमेंद्र तोमर, जसवंत सैनी, दानिश आज़ाद। दानिश आज़ाद भी एक देखिए अल्पसंख्यक समुदाय से आने वाला चेहरा है। इसके बाद है गीता शाक्य, अश्विनी त्यागी, सुभाष यदुवंश, सत्येंद्र सिसोदिया और संतोष सिंह। तो ये हैं भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश में स्टार प्रचारक। अब आप बताइए कि ये लोग कितने सफल होंगे भाजपा को लोकसभा चुनाव जिताने में, क्योंकि भाजपा का नारा है अब की बार 80 में 80 उत्तर प्रदेश में, और वैसे तो अब की बार 400 पार। कुछ सर्वे हैं जिन्होंने यहाँ पर कहा भी है कि जो इंडिया गठबंधन है उसे दो से लेके पाँच या सात सीट तक दे रहे हैं। तो इसके बारे में भी आपका क्या कहना है? क्या इंडिया गठबंधन वाकई में पाँच या सात सीटों तक सिमट जाएगा? ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।